तो दोस्तों अभी आप देखते हैं कुछ ही सेकंड्स के अंदर यहाँ पे ब्लॉग पूरा लिख के रेडी हो चुका है और ये टिक भी आ चुका है। मैं यहाँ पे अभी आपको ब्लॉग दिखाना चाहूँगा। मैं क्लिक करता हूँ इस पर, wow, the importance of Power BI for business, ये मेरा ब्लॉग रेडी है इन टुडेज बिजनेस वर्ल्ड। दोस्तों आजकल सबको पता है कि भाई AI की मदद से हम कंटेंट राइटिंग कर सकते हैं, आर्टिकल्स लिख सकते हैं, ब्लॉग लिख सकते हैं, लेकिन प्रॉब्लम तब आती जब ये आर्टिकल किसी को समझ में नहीं आता है, क्योंकि AI बहुत भारी भारी शब्दों का प्रयोग करता है। जी हाँ, AI से लिखे गए आर्टिकल मोस्टली वो ह्यूमनाइज नहीं होते, इसी की वजह से लोग रिकमेंड नहीं करते AI से आर्टिकल लिखना। लेकिन मैं आपको बताऊं कि एक ऐसा AI टूल है जिससे AI से लिखे गए कंटेंट ह्यूमनाइज होते हैं। साथ ही में जब आप आर्टिकल या ब्लॉग AI से तैयार करते हो, इस टूल से तैयार करते हो, तो वहाँ पे रिलेवेंट इमेजेस या रिलेवेंट Videos भी ऐड होते हैं, टैग्स भी ऐड होते हैं और बहुत कुछ होता है। मतलब आपका ब्लॉग राइटिंग पूरा ऑटोमेट होता है। इवन आप डायरेक्टली ब्लॉग को अपने वर्डप्रेस के साथ कनेक्ट करके पब्लिश भी कर सकते हैं। इसका प्लगइन भी मिलता है इस AI टूल का, वो प्लगइन अपने वर्डप्रेस पे इंस्टॉल करके डायरेक्टली आप पब्लिश कर सकते हो, तो आपका कंटेंट राइटिंग बहुत आसान होने वाला है। साथ ही में ये आपको अलाउ भी करता है कि भाई आपको कितने वर्ड का, मतलब स्मॉल साइज का ब्लॉग लिखना है, मीडियम साइज का लिखना है, लार्ज साइज का लिखना है, वो भी आपको अलाउ करता है और बहुत सारे ऑप्शंस ये AI टूल देता है। मैं एक ब्लॉग इससे लिख चुका हूं जो कि मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूंगा। यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई दे रहा है why should you learn Power BI boost your career. और ये जो टोन आप देख सकते हैं, in today's world knowing how to analyse and share data is key. तो आप देख सकते हैं टोन देखिए इसका बहुत ही सिंपल टोन है और ये इंग्लिश ही नहीं है, आप हिंदी में ब्लॉग लिखना चाहते हैं या अलग अलग लैंग्वेज में लिखना चाहते हैं तो आप लिख सकते हैं। तो इस तरह का ब्लॉग आप पूरा का पूरा लिखवा सकते हैं AI की मदद से, जहां पे इमेजेस, रिलेवेंट वीडियो सब कुछ ऐड हो जाएगा, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। लेकिन करना कैसे ये जानना जरूरी है। और साथ ही में बेसिकली अगर ये आप वीडियो पूरा देखते हो तो इस वीडियो के साथ साथ जिस AI टूल की मैं बात कर रहा हूँ उस AI टूल पे आपको कुछ फ्री टोकन्स तो मिलते हैं, साथ ही में उसके सब्सक्रिप्शन के लिए हमने coupon code भी रखा है, तो वीडियो एंड तक जरूर देखिए। चलिए मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ, शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि मैंने इंट्रोडक्शन पार्ट में आपको बताया, हम AI की मदद से आर्टिकल लिखने वाले, ब्लॉग्स लिखने वाले, लेकिन उसके लिए कौन सा AI टूल हम यूज़ करने वाले हैं? हम यूज़ करने वाले S E O writing dot A I, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। उसके ऊपर क्लिक करके आप पहले अपना अकाउंट बना लो, साइन अप बटन पे क्लिक करके, और आप फ्री में अकाउंट बना सकते हो। और जैसे ही आप लॉगिन करोगे, मतलब अकाउंट बना के, तो आपके सामने कुछ इस तरह का डैशबोर्ड दिखाई देगा, जहां पे सबसे पहला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है वन Click Blog Post. जी हाँ दोस्तों, और दूसरा ऑप्शन दिखाई दे रहा है बल्क आर्टिकल क्रिएशन, मतलब एक साथ आप सौ आर्टिकल भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं आपको लाइटनिंग फास्ट वाला one click blog post create करने सिखाने वाला हूँ। उसके अलावा यहाँ पे आप देख सकते हैं ह्यूमनाइजर टूल भी दिया है, मतलब आपके कंटेंट को ह्यूमनाइज फील आए या फिर वो किसी इंसान ने लिखे ऐसा लगे, तो भाई इसके लिए ये स्पेशली टूल यहाँ पे उन्होंने दिया है। और उसके अलावा यहाँ पे बहुत सारे और भी ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं। तो फिलहाल यहाँ पे मैं क्लिक कर रहा हूँ लाइटनिंग फास्ट वाले one click blog post option पे। यहाँ पे आपको कीवर्ड देना है। सपोज आप ब्लॉग जिस पर्टिकुलर टॉपिक पे लिखना चाहते हैं उसका बस कीवर्ड आप लिख दो। अच्छा, आप टाइटल भी लिख सकते हैं, लेकिन आपको लगता है कि भाई यार मैं कीवर्ड मुझे पता है, मुझे अभी टाइटल वगैरह नहीं लिखना है, तो यहाँ पे जनरेट टाइटल बटन भी है। Let's go ahead and check it out. पहले मैं लिखता हूँ मेन कीवर्ड। सपोज मैं लिखना चाहता हूँ blog importance of Power BI. Power BI आप सभी को पता ही होगा, डेटा इंडस्ट्री में भाई number one business intelligence tool है। तो मैं इसके ऊपर ब्लॉग लिखना चाहता हूँ और यहाँ पे मैंने कीवर्ड लिख दिया है, मेन कीवर्ड लिख दिया है और मैं जनरेट टाइटल करता हूँ। तो जैसे ही मैंने जनरेट टाइटल किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जनरेट हो चुका है title, importance of Power BI transforming business data, right. अगर आपको ये टाइटल अच्छा नहीं लगा तो आप दोबारा जनरेट टाइटल पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे दूसरा टाइटल जनरेट होगा, discover the importance of Power BI for business, right. तो आप ऐसे मल्टीपल टाइटल्स यहाँ पे जनरेट कर सकते हैं। रीजनरेट बटन पे क्लिक करके आप यहाँ पे रीजनरेट कर सकते हैं, importance of Power BI business success. So आप यहाँ पे कुछ और कीवर्ड ऐड करके फिर से जनरेट टाइटल करोगे तो यहाँ पे कुछ अलग टाइटल आपको मिलने वाला है। तो चलिए, हमारे ब्लॉग पोस्ट का टाइटल तो यहाँ पे हमने AI से जनरेट कर लिया और ये SEO फ्रेंडली होता है, जो कि हमने कीवर्ड यहाँ पे डाला है वो कीवर्ड आपके टाइटल में कहीं ना कहीं पे रिप्रेजेंट करेगा ही करेगा। अच्छा, अब कोर सेटिंग की तरफ बढ़ते हैं। भाई इस AI से रिलेटेड कोर सेटिंग क्या है कि भाई आपको लैंग्वेज कौन सी चाहिए, आप इंग्लिश यूएस रखना चाहते हैं या फिर इंग्लिश यूके रखना चाहते हैं। और इसके अलावा आपको यहाँ पे ढेर सारी लैंग्वेजेस दिखाई दे रही है, हिंदी लैंग्वेज भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, तो आप यहाँ पे वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन मैं फिलहाल मेरे कॉन्टेंट की लैंग्वेज इंग्लिश रखना चाहता हूँ तो मैंने इंग्लिश यूएस कंटिन्यू किया। आप हिंदी में चाहते हैं तो हिंदी में भी कर सकते हैं। उसके बाद टोन ऑफ वॉइस, मतलब आपका जो ब्लॉग है वो कैसे लिखा हुआ रहना चाहिए, फ्रेंडली या फिर आप चाहते हैं प्रोफेशनल, इंफॉर्मेशनल, ट्रांजेक्शनल, इंस्पिरेशनल, कैसे? भाई ये तो एक इंफॉर्मेशन है तो मैं चाहता हूँ इंफॉर्मेशनल होना चाहिए। सो टोन ऑफ वॉइस में मैंने रख दिया इंफॉर्मेशन। उसके बाद point of view, point of view मतलब कौन से पॉइंट्स है, मतलब फर्स्ट पर्सन सिंगुलर या फिर सेकंड पर्सन वगैरह वगैरह ऑप्शंस यहाँ पे दिया है। तो जिस पर्सपेक्टिव से आप लिखना चाहते हैं उससे आप यहाँ पे पॉइंट ऑफ व्यू में सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं नन रखूंगा तो भी चलेगा, it is not compulsory to select it. Target country, भाई मैं इंडिया के लिए टारगेट करना चाहता हूँ तो मैं इंडिया यहाँ पे सिलेक्ट करूंगा, तो उस स्पेसिफिक कंट्री के लिए ये टारगेट हो जाएगा। जैसे हमारा क्लाइंट बेस अगर इंडिया से ही है तो हम उस पर्टिकुलर चीज़ में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं कि आप कंट्री टारगेट क्या करना चाहते हैं। सो अगर आप नन रखोगे तो ये स्पेसिफिकली ग्लोबल के लिए लिखा जाएगा, अगर आप स्पेसिफिक कंट्री को टारगेट करके लिखना चाहते हो तो वो भी सिलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आर्टिकल साइज। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है मीडियम, या फिर आप स्मॉल साइज का लिखना चाहते हैं, लार्ज साइज का लिखना चाहते हैं। अगर आप लार्ज साइज का करोगे तो यहाँ पे 3600 टू 5200 वर्ड्स तक लिखा जाएगा। और मैं अगर इसको मीडियम साइज़ का करूँगा तो ये वर्ड्स यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं, स्मॉल साइज़ भी आप कर सकते हैं। उसके अलावा AI मॉडल आप कौन सा यूज़ करना चाहते हैं, यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो चैट जीपीटी फोर ओ या चैट जीपीटी फोर, ये सारे अलग अलग मॉडल दिए हैं। अगर आप डिफ़ॉल्ट AI मॉडल सेलेक्ट करना चाहते हैं या चैट जीपीटी के साथ करना चाहते हो अपना ब्लॉग राइटिंग, तो वो भी आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे आगे इनेबल विथ एपीआई कीज भी है, जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये आपको कनेक्ट के लिए पूछेगा। कनेक्ट क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह से आएगा कि भाई आपके वर्डप्रेस में ये प्लगइन आप इंस्टॉल करो, या ओपन एआई एपीआई की भी दिया है चैट जीपीटी के साथ कनेक्ट करने के लिए, और ऐसे अलग अलग एपीआई के इंटीग्रेशन यहाँ पे दिए। तो वर्डप्रेस के साथ इंटीग्रेट करने के लिए आपका जो वर्डप्रेस है उस पर डायरेक्टली इसका प्लगइन इंस्टॉल हो जाएगा और वहाँ से आप उसे एक्टिवेट करोगे प्लगइन तो ये कनेक्ट हो जाएगा। तो इनेबल एपीआई का ऑप्शन यहाँ पे दिया है। उसके अलावा ये इंपॉर्टेंट ऑप्शन यहाँ पे आप देखिए, ह्यूमनाइज टेक्स्ट। ह्यूमनाइज टेक्स्ट मतलब आप चाहते हैं कि भाई ये टेक्स्ट किसी एआई ने ली, किसी ह्यूमन ने लिखा है ऐसा लगे और हर कोई इसे पढ़ पाए। तो बेसिकली यहाँ पे एट एंड नाइन्थ ग्रेड के स्टूडेंट्स भी इसे समझ पाए, इस तरह का यहाँ पे उन्होंने ऑप्शन दिया है। इसके अलावा उन्होंने दिया है कि भाई नहीं, टेंथ और ट्वेल्थ ग्रेड के स्टूडेंट्स है वो समझ पाए यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे सेवेंथ ग्रेड, सिक्स ग्रेड और भी ऑप्शन है, लेकिन रिकमेंडेड यही है, तो हम इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। ओके, तो ह्यूमनाइज टेक्स्ट करने के लिए ये ऑप्शन इन्होंने पहले से दे के रखा है। मतलब ऐसा आपको फील नहीं होगा कि भाई ये एआई ने लिखा है, वहाँ पे बहुत सिंपल तरीके से सब लोग समझ सकते हैं इजीली, ऐसे कंटेंट को राइट किया जाएगा। उसके बाद डिटेल्स टू इंक्लूड, यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं डिटेल्स टू इंक्लूड में, और डिटेल्स इंक्लूड में यहाँ पे आपको कोई डिटेल्स फ़ोन नंबर वगैरह ऐड करना है तो एग्जांपल के लिए आप यहाँ पे वो मेंशन कर सकते हैं, राइट। तो इंटेंस मोड में डिटेल्स टू इंक्लूड भी कर सकते हैं। फिलहाल मेरे केस में मैं इसे अनचेक कर देता हूँ। हम आगे बढ़ते हैं और आगे क्या है, मीडिया हब में आते हैं। अब हमारे ब्लॉग में इमेजेस, देखिए चैट जीपीटी भी आपका ब्लॉग लिख के देता है, बट यहाँ पे जो ब्लॉग लिखने का बेनिफिट ये है, एक तो ह्यूमनाइज होता है और दूसरा यहाँ पे कंटेंट में आपके मीडिया भी ऐड होते हैं, जैसे कि इमेजेस मुझे ऐड करना है, look at here now, images add करना है तो मैं येस रखूंगा और उसके बाद यहाँ पे मैं रखूंगा नंबर ऑफ इमेजेस, मैं ब्लॉग में कितनी इमेजेस ऐड करना चाहता हूँ, तीन चार पाँच छः, तो मैं तीन इमेजेस रख देता हूँ। अच्छा, इमेज स्टाइल कैसी होनी चाहिए, फोटो टाइप रहनी चाहिए, कार्टून टाइप रहनी चाहिए, है ना, आपको कैसा इमेज चाहिए, ये इमेज की स्टाइल भी डिसाइड करने के लिए ऑप्शन आता है। तो मैं फिलहाल इसके लिए फ़ोटो रख देता हूँ और इमेज की साइज़ भी वो पूछ रहा है कि भाई यार ये रेशियो रहेगा सिक्सटीन बाई नाइन। इसके अलावा भी और भी रेशियो दिए हैं, आप उस रेशियो में जाकर इमेज को ऐड कर सकते हैं, मतलब सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये हो गया इमेज के बारे में। और एडिशनल इंस्ट्रक्शन कुछ देनी और ब्रांड नेम देना है तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं इमेज से रिलेटेड। उसके अलावा यूट्यूब वीडियो भी ऐड करना है तो यहाँ पे आप येस कर सकते हैं, नहीं ऐड करना है तो नन कर सकते हैं। और उसके नंबर ऑफ Videos कितने ऐड करने हैं, एक। उसके बाद लेआउट कैसा रहेगा कि अल्टरनेट इमेज एंड वीडियो, ये वाला लेआउट रहने दो, या अल्टरनेट वीडियो एंड इमेज ऐसा रहने दो, फर्स्ट इमेजेस देन वीडियो, आप लेआउट सेलेक्ट कर सकते हैं, इंटरेस्टिंग है। And all media elements will be placed strictly under the headings, if disable the AI will decide and find the best placement. तो उन्होंने कहा है कि भाई सारे मीडिया एलिमेंट्स हेडिंग्स के नीचे प्लेस किए जाएंगे और अगर वहाँ पे नहीं प्रॉपरली ऐड हो रहे या डिसेबल हो रहे हैं तो वो एआई उसे डिसाइड करेगा कि कहाँ पे उसकी अच्छी या बेस्ट जगह है। ओके सो नाउ उसके बाद वो बोल रहा है कि keywords to include in the text तो मैं कीवर्ड्स यहाँ पे टाइप कर सकता हूँ या फिर एनएलपी कीवर्ड जनरेशन पे क्लिक कर सकता हूँ। जैसे मैंने क्लिक किया, जो मेरा टाइटल है या फिर जो मैंने ऊपर कीवर्ड डाला है, उससे रिलेटेड यहाँ पे उसने कीवर्ड ऐड कर दिए। क्या बात है। आप खुद से भी और कीवर्ड यहाँ पे ऐड कर सकते हैं अपने ब्लॉग्स के लिए। तो उसके बाद आ रहा है स्ट्रक्चर इंट्रोडक्टरी हुक ब्रीफ। आप यहाँ पे इंट्रोडक्टरी हुक ऐड कर सकते हैं अगर आपको ऐड करना है, और उसने बोला कि ये जीरो टू फाइव हंड्रेड वर्ड्स तक है, आप ऐड कर सकते हैं। ऑप्शनल है वैसे भी, लेकिन वो बोल रहा है कि आप कोई क्वेश्चन ऐड कर सकते हैं। अगर आप क्वेश्चन पे क्लिक करते हो तो यहाँ पे वो क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन दे रहा है आपको कि इस तरह का क्वेश्चन यहाँ पे होना चाहिए। उसके बाद स्टैटिस्टिकल और फैक्ट आप ऐड कर सकते हैं। So being with surprise statistic और अनएक्सपेक्टेड फैक्ट। जैसे एग्जांपल ले लो, इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के रिलेटेड मैं पावर बीआई का इंपॉर्टेंस बताने वाला हूँ, तो पावर बीआई का एक फैक्ट ऐड कर सकता हूँ कि number one business intelligence tool ये क्यों है, राइट। तो उससे बारे में मैं ऐड कर सकता हूँ और पर्सनल और इमोशनल दे सकता हूँ टच इसमें, वो भी उन्होंने बताया। Write emotionally resonant opening that connects personally with the reader, तो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अगर इंट्रोडक्टरी हुक आपने लिखा रखा तो वो ऐड करो। नेक्स्ट उसके बाद कंक्लूजन ऐड करना है आपको, टेबल्स ऐड करना है और ये सारी चीज़ें लिस्ट, इटैलिक्स, कोट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ पे ऐड होनी है। यस, मैं सभी को यस रखता हूँ। उसके बाद यहाँ पे दिया है इंटरनल लिंकिंग। अगर आपको कोई इंटरनल लिंकिंग ऐड करनी है तो यहाँ पे ऐड वेबसाइट पे क्लिक कीजिए, वो इंटरनल लिंक वहाँ पे हो जाएगा। उसके बाद एक्सटर्नल लिंकिंग कुछ ऐड करनी है तो आप यहाँ से वो ऐड कर सकते हैं। तो इंटरनल लिंक और एक्सटर्नल लिंक भी आप ऐड कर सकते हैं। उसके अलावा सिंडिकेशन दिया है, जहाँ पे आप marketing materials based on the article, जो आर्टिकल ऊपर आपने लिखा है, आप ट्विटर के लिए पोस्ट लिखना चाहते हैं, सिमिलरली लिंक्डइन के लिए, फेसबुक के लिए, तो ये ऊपर जो कॉन्टेंट या ब्लॉग राइट आप कर रहे हो उससे रिलेटेड जो पोस्ट है या पोस्ट की स्क्रिप्ट है लिंक्डइन के लिए चाहिए तो आप यहाँ पे यस करो और वो लिख के आपको देने वाला है। And link to page option दिया है भाई, प्लेस होल्डर, वर्डप्रेस लिंक और कस्टम लिंक, यहाँ पे आप वो भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इनेबल द आउटलाइन एडिटर भी ऑप्शन दिया है, जहाँ पे आउटलाइन एडिटर आप इनेबल कर सकते हो और इसमें भी आप अपनी इंफॉर्मेशन पेस्ट कर सकते हैं यहाँ पे। तो मेन कीवर्ड वगैरह वगैरह सब इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिया उन्होंने, बट मैं अभी ये स्किप कर रहा हूँ। और यहाँ पे पब्लिश टू वर्डप्रेस है, अगर आपने वर्डप्रेस के साथ लिंक किया है तो इसे यस कीजिए। अभी मैंने लिंक नहीं किया है, वो कनेक्ट करने के लिए बोलेगा आपको, वर्डप्रेस में जाकर आपको प्लगइन इंस्टॉल करके एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो फिलहाल मैं इसे नो रखता हूँ और जैसे मैं वर्डप्रेस पे कनेक्ट करूँगा ना तो यहाँ पे मेरे वेबसाइट का यूआरएल आ जाएगा, नाम आ जाएगा। ओके, सो फिलहाल मेरा पूरा पूरा सब कुछ हो गया है, मैंने सेटअप कर लिया और रन बटन मुझे मिल रहा है। तो अब मैं रन बटन के लिए रेडी हूँ यहाँ पे दोस्तों। जैसे मैंने सारी इंफॉर्मेशन ऐड कर दी, यहाँ पे मेरा ब्लॉग ऑटोमेटिक लिखना चालू हो जाएगा, मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है।
तो दोस्तों अभी आप देखते हैं कुछ ही सेकंड्स के अंदर यहाँ पे ब्लॉग पूरा लिख के रेडी हो चुका है और ये टिक भी आ चुका है। मैं यहाँ पे अभी आपको ब्लॉग दिखाना चाहूँगा। मैं क्लिक करता हूँ इस पर, wow, the importance of Power BI for business, ये मेरा ब्लॉग रेडी है इन टुडेज बिजनेस वर्ल्ड। यहाँ पे आप देख सकते हैं each and everything properly sentence framing है यहाँ पे। ओके, उसके बाद रिलेवेंट इमेज आप देख सकते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग। ये एक डैशबोर्ड की इमेज यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है जो कि जनरली पावर बीआई में बनाया जाता है इस तरह का डैशबोर्ड। एंड बाकी सारे content with bullet, look at there, properly bullet format भी है, एक टेबल भी ऐड है क्योंकि वहाँ पे टेबल भी ऐड करने के लिए मैंने कहा था। एंड लुक, लुक गो देयर, एक कोड भी ऐड है, क्या बात है, राइट। यहाँ पे आप देख सकते हैं डेटा से रिलेटेड कोड भी ऐड है, क्या बात है, क्या बात है, ज-, बहुत ही ज़बरदस्त, वाह। एंड एक रिलेवेंट वीडियो भी ऐड किया है, राइट, आप देख सकते हैं। वैसे भी मैं पावर बीआई के ऊपर वीडियो बनाता हूँ, but what is Power BI से रिलेटेड एक वीडियो भी उसने यूट्यूब का सर्च करके यहाँ पे ऐड कर दिया है। And one more image guys, look at there. So this is the beauty of this particular tool SEO writing dot A I. Look at that. So everything you are getting over here, FAQs also add किया गया है। What is the importance of Power BI for business success? Wow, interesting. तो दोस्तों ये सबके काम का है, मतलब यार अगर आप एक कंटेंट राइटर हो तो ये आपके लिए तो बहुत काम का है, मतलब आपको कंटेंट राइट लिखने की जरूरत नहीं। और अगर आप टोन देखोगे तो बहुत ही सिंपल है, using Power BI business can make their data reporting smoother. यहाँ पे कोई हार्ड वर्ड उन्होंने यूज़ नहीं किया, एकदम इजीली अंडरस्टैंडेबल है, ह्यूमनाइज कंटेंट है एंड फाइनली आप इसे पब्लिश कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे मेटा टैग भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें ये मेटा टैग्स आप यहाँ से कॉपी करके जब आप पब्लिश करो, वैसे भी आप यहाँ से पब्लिश करोगे अगर आपने इसे ऑलरेडी लिंक किया है। उसके अलावा यहाँ पे कॉपी ऑप्शन, एडिट ऑप्शन और एच टी एम एल भी ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। तो एच टी एम एल अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे एच टी एम एल भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, जो कि एच टी एम एल फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा ये पूरा का पूरा। So this way you can generate your article, your blog guys. और दोस्तों अगर ये टूल आप लॉगिन कर लेते हो तो आपको कुछ पॉइंट्स फ्री मिलते हैं, और उसके अलावा अगर आप इसका सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन में आपको कूपन कोड दिया है जो कि है COMPLETE25। जी हाँ, COMPLETE25 coupon code use करेंगे तो आपको 25% डिस्काउंट मिल जाएगा इसके सब्सक्रिप्शन पे। तो जल्दी से आप डिस्क्रिप्शन में क्लिक कीजिए और इसके ऊपर साइन अप करके अपना अकाउंट बना के पहले एक ब्लॉग लिख के देख लीजिए और स्टार्ट कीजिए अपने ब्लॉग राइटिंग की जर्नी को। ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट करना, साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। Bye bye.